सब्सक्राइब यहां हमधोने में में दिजंट से मुष्ट करें कि कंवे क्लास झांजब सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहिफ पहलिजीट के देखते हैं तो डेजट इस एरेड रीजन, एरेड का मतलब है सुस्क, सुस्क रीजन कौन सा होता है, ऐसा रीजन जहां पर मोश्चर ना हो, क्या ना हो, मोश्चर मतलब नमी ना हो, तो उस रीजन को हम बोलते हैं सुस्क रीजन, तो डेजट एक एरेड रीजन है, सुस्क रीजन है, जहा है और ऐसा रीजन यहां तो यहां पर बहुत जाड़ हाई हो जहां पर हाई टेंप्रेचर हो था उसको तो हम बोलते है होट ड dominant और जहां पर एड़ लो टेंपर्परेचर हो उस दिखेट व्लिख होween को अरवह छक्यं голос को पर शक्यर्स यहां रखना है पीड़ पोदें तो पीड़ पोदों की संक्यावी क्या हो कम हो उसको बोलेंगे डेज़ट यह बार एक डेफिनेशन को एक बार दोबारा से टोटनी को सुष करें नमबर एक ऐसा एरिया जो कैसा हो हो एरिड हो मतलब जहां पर मोशिचन नहां हो दूसरी चीज या तो आपर extremely high temperature हो या पहे पिर लो temperature हो उसको भी कह बोलेंगे twee जहां पर ओप युद्सेंड टो इने बनालब है एसा अलका जहां पर एक तो मोशिचन नहां या धिशन स्रिचीज एर उसकी सुसको और या तो बहुत ज्यादा टेंपरेचर या बहुत कम टेंपरेचर हो एजबेल एज वहाँ पर जो वेजीटेशन पाई तो देजे यहां में डेजेट होने का सीधा-सीधा दी जने वहां पर बरसात नहीं हो रहे हैं यह जहीं होगा ऊपर सबसे मेन प्रोब्लम क्या है कि वहां पर रेजफोल नहीं होगी तूसरा इसकेंटी वेजिटेशन में बहुत कम वहां पर पेड़ पोदे पाए जाएंगे एक्स्ट्रीम टेमपरेचर तीसरा इस्ट्रीम यह ज्यादा चाहला टेमपरेचर होगा या बहुत कम जिसे आपको देख सकते हो लगडाक में जो डेजर्ट है यह पोलर एरिया होाँ पर एक् हम बात करें सारा डेजट की extremely high temperature है वहाँ पर ऐसे डेजट में सिर्फ वहीं के लोग survive गर सकते हैं और normal लोग cannot survive there ठीक है और डेजट का अगला feature क्या है यहाँ पर population कम होगे अब सीधी सीधी बात है जब आप बरसात नहीं होगी बरसात नहीं होगे तो आप खेती नहीं कर सकते और केती नहीं कर सकते है तो खाएंगे क्या इसलिए वहाँ पर population क्या होती है population की density बहुत कम होती है conditions होती है बहुत ज्यादा ऐसे conditions होती है जिसमें हम survive नहीं कर सकते है हमारे रहन्जान के बिपरीत होती है तो उनको भुत हार्थ conditions और यहाँ पर जो soil पाई जाती है वो पर पढ़ता है वहां पर सूखे बहुत पढ़ते हैं अगर इस जोगे पर डॉट पढ़ेगा तो इट में लीट टू फैमाइन और इसकी बैसे क्या हो सकता है यह मतलब अकाल भी पढ़ सकता है ठीक है तो ऐसे इरिया में यह प्रोब्लम भी है तो एक तो लेसरेन फोले तो ड होकमरी से लोग मर सकते हैं ठीक है तो यहां भी डेजट पाए जाएंगे इस फीचर्स विल प्रवेल देर वहां पर यह सारे फीजर्स मिलेंगे आपको अच्छा अगला है टाइप सोब डेजर्ट अगर हम टेंपरेचर अक्या आधार पर देखें तो जहां पर एक्स्टिम होड डेजर्ट कैसा डेजर्ट है होड डेजर्ट लग्दाक कैसा है कोल्ड लग्दाक कैसा है कोल्ड डेजर्ट है पॉलर एरिया में जो डेजर्ट पाए जाते है टेटी जो कोल्ड डेजर्ट तो आई होप यू कैन सी थार कैसा डेजर्ट है होड डेजर्ट है ठीक है गरम बहुत ज़्यादा extreme temperature रहता है ठार रेगिस्थान यब ठार का मरुस्थल अपना इंडिया का ठीक है कैसा यह cold desert है और you can see this is cold desert लग्दाक कहा है लग्दाक का एरिया which is cold और यहाँ पर भी conditions हार से हैं और rocky area you can see तो यह भी एक cold desert है आज हम इतना ही discuss करेंगे आने वाले lectures में हम इसको मैंने भूला था कि तीन पार्ट में discuss करेंगे आने वाले में हम रेगिस्थान के बारे में जानने कोशिस करेंगे और यह geography का ध्यान रखना NCRD का अपना पहला lecture है और मैं अब NCRD के series start कर दी है और I will finish all NCRD books from 6th to 10th first तो beginning हो चुकी है RBSC के मैं अलड़ी डाल चुका हूं कुछ अब NCRD के beginning हो गई है 6th के भी आएंगे 7th class के भी आएंगे 8th के भी आएंगे 9th के तो these videos will help especially for UPSC and state PCS exams एस्पिरेंट्स ठीक है उने के लिए help करेंगे बाकी NCRD पढ़ने वालों के लिए तो help करेंगे So ये अपना channel है Thank you Thank you so much Keep learning Keep enjoying God bless you all